Presented by Yakult. Yakult पाचन में सुधार और प्रतिरक्षा बढ़ाने में मदद करता है। प्रतिदिन Yakult का सेवन करें।
ये दूसरा ट्वीट और दूसरा आदमी कौन है? चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor ने अपने एक ट्वीट में कई काम किए। भारत में विपक्ष की राजनीति का बदलता चरित्र बताया, विपक्ष की राजनीति को लेकर स्थापित समझ को चुनौती दी। आपको याद होगा, पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी जब भी दिल्ली आती थी, उनकी सोनिया गांधी से मुलाकात होती थी। Rahul और सोनिया के साथ ममता की तस्वीरें भी आती थी, अब नहीं आती। और ममता से जब पूछा जाता है कि क्या वो सोनिया से मिलेंगी, तो उनका जवाब होता है, हर बार दिल्ली आऊं तो सोनिया से मिलूं ये जरूरी तो नहीं। ये इतना सीधा जवाब नहीं, इसके मायने गहरे हैं। देश में अब तक विपक्ष का मतलब कांग्रेस और उसकी सहयोगी पार्टियां समझा जाता रहा और इसमें किसी को शक भी नहीं कि वोट फीसद और सीटों के लिहाज से कांग्रेस बीजेपी के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है। इसलिए जब सरकार के खिलाफ मोर्चेबंदी की बात होती है या राष्ट्रीय स्तर पर बीजेपी के खिलाफ विपक्षी मोर्चे की, तो मुख्य भूमिका में कांग्रेस दिखती है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से हम ये देख रहे हैं कि तृणमूल कांग्रेस को साइडलाइन कर प्रिंसिपल अपोजिशन पार्टी दिखने की कोशिश कर रही है। बंगाल के बाहर टीएमसी अपना फुटप्रिंट बढ़ा रही है, कांग्रेस वाला स्पेस कैप्चर करने की कोशिश कर रही है और देश की बाकी पार्टियों को भी ये भरोसा दिलाने में लगी है कि आप कांग्रेस से आगे सोचिए, बिना कांग्रेस भी मजबूत विपक्ष बनाया जा सकता है। टीएमसी की तरफ से ये भरोसा दिलाने की कड़ी में ही Prashant Kishor का ट्वीट आया। आप ट्वीट देखिए, फिर इसके मायने समझने की कोशिश करते हैं। Prashant Kishor ने जो लिखा अंग्रेजी में, उसका हिंदी में तर्जुमा यह है कि कांग्रेस जिस विचार और विस्तार का प्रतिनिधित्व करती है वो एक मजबूत विपक्ष के लिए अहम है, लेकिन कांग्रेस की लीडरशिप किसी एक आदमी का दैवीय अधिकार नहीं है, खासकर तब जब ये पार्टी 10 साल में 90% चुनाव हारी है। विपक्ष की लीडरशिप कौन करेगा, ये लोकतांत्रिक तरीके से तय होने दें। इस ट्वीट में पहली बार Prashant Kishor ने कांग्रेस और इसके नेतृत्व यानी गांधी परिवार पर सीधा निशाना साधा है। आप जानते हैं Prashant Kishor कभी Rahul गांधी के और कभी Priyanka गांधी के करीबी माने जाते थे, रणनीतिक रूप से उनको सलाह देते थे। 2017 का वो दौर, 2014-15 के बाद जब प्रशांत साथ नहीं रहे नरेंद्र मोदी के, उसके बाद उन्होंने नीतीश कुमार की मदद की बिहार में और फिर कांग्रेस आला कमान के करीब आए। यूपी का वो नारा कि 27 साल यूपी बिहार वगैरह वगैरह। फिर सूत्रों के हवाले से खबरें आती रहीं कि कांग्रेस में अब हर बड़े फैसले पर Prashant Kishor की राय ली जाएगी। एक कमबैक प्लान की बात चल रही थी लुटियंस के गलियारों में। 2016 वाला जो फेज था वो तब तक बीत चुका था। उस फेज में क्या हुआ था, पंजाब चुनाव पंजाब चुनाव के लिए कांग्रेस ने Prashant Kishor को रणनीतिकार रखा, फिर यूपी चुनाव के लिए भी जिम्मेदारी उन्हीं को मिल गई। उन्होंने कहा मैंने जो सलाह दी उसको कांग्रेस ने पूरा नहीं माना। हम ये भी जानते हैं कि फिर कांग्रेस और सपा का गठबंधन हुआ। ये भी जानते हैं कि Rahul और अखिलेश के लिए यूपी के लड़के वाली लाइन भी गढ़ दी गई, पर चुनाव में नतीजा क्या रहा, दोनों बुरी तरह ध्वस्त हो गए। पंजाब में जरूर जीत मिली। इसके बाद Prashant Kishor अपनी जेडीयू की राह पर आगे बढ़े। उसके बाद वो जगन, स्टालिन और ममता बनर्जी के चुनावी रणनीतिकार बने।
पंजाब में कांग्रेस जीती तो कुछ श्रेय प्रशांत को मिला, लेकिन ज़्यादा श्रेय मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को। एडवाइज़र के तौर पर वो कांग्रेस से जुड़े भी, लेकिन खुद उन्होंने कभी इसका कंफर्मेशन नहीं दिया। कैप्टन की तरफ से ज़्यादा बयान आते रहे। अब Prashant Kishor बंगाल चुनाव के बाद जब ये ऐलान कर चुके हैं कि अब ये राजनीतिक रणनीति बनाने का काम खूब हुआ, अब राजनीति का समय आ गया। तब से ही चर्चा हो रही थी उनके राजनीतिक विकल्पों की। इस दौर में उनकी कई दफ़ा Rahul गांधी, Priyanka गांधी से मुलाकात हुई। सूत्रों के हवाले से खबर आई कि उन्हें कोई बड़ा पद दिया जा सकता है। फिर ये बात भी हुई कि बड़े पद से पहले वो जिस तरह के बदलाव लाना चाहते हैं कांग्रेस में और जिस किस्म का फ्री हैंड चाहते हैं, उसको लेकर बात हुई। बात ये भी हुई कि पहली मर्तबा गांधी परिवार के तीनों राजनेताओं सोनिया, Rahul और Priyanka ने बात की, लेकिन फिर बात बनी नहीं। खबर ये आई कि सब शर्तें मंजूर नहीं थी। उसके बाद Prashant Kishor की तरफ से कुछ ऐसे बयान आए जो कांग्रेस को पसंद नहीं आए। Prashant Kishor कांग्रेस और Rahul गांधी की समझ पर सवाल उठाने लगे। अक्टूबर में उनका एक बयान खूब वायरल हुआ जिसमें उन्होंने कहा था, सरकार या विपक्ष में बीजेपी कई दशकों तक रहने वाली है। ये बात Rahul गांधी नहीं समझ रहे। इस बयान पर कांग्रेस नाराज भी हुई। Prashant Kishor के अगर आप पिछले दो tweet देखें तो दोनों कांग्रेस पर ही हैं। आज वाला हमने बताया, अक्टूबर वाला tweet भी सुन लीजिए जिसमें लिखा था कि जो लोग लखीमपुर की घटना के आधार पर ग्रैंड ओल्ड पार्टी यानी कांग्रेस की अगुवाई में विपक्ष को तुरंत रिवाइव होते देखने की उम्मीद लगाए हैं, उन्हें बड़ी निराशा हाथ लगेगी। दुर्भाग्यवश इस गहरी समस्या और grand old grand old party की ढांचागत दिक्कत को तुरंत ठीक करने वाला कोई तरीका नहीं है। तो एक तरफ पीके सीधे कांग्रेस और गांधी परिवार की काबिलियत पर सवाल उठा रहे हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस के नेताओं की सेंधमारी भी हो रही है। असम की कांग्रेस नेता सुष्मिता देव, फिर कीर्ति आज़ाद, फिर गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री लुइजिनो फेलेरो, ये सब टीएमसी के हो चुके हैं। पिछले महीने मिजोरम में तो लगभग पूरी कांग्रेस ही स्विच कर गई, पूर्व मुख्यमंत्री मुकुल संगमा समेत 12 कांग्रेस विधायक। मतलब Prashant Kishor लगातार ये जता रहे हैं कि कांग्रेसी भी अपने आला कमान से संतुष्ट नहीं और इसीलिए एक एक करके आ रहे हैं। अब ये कर क्यों रहे हैं सब समझते हैं। कई लोग कह रहे हैं कांग्रेस में बात नहीं बनी इसलिए, कई लोग कह रहे हैं कि उनकी भविष्य की महत्वाकांक्षाएं हैं इसलिए, कई लोग कह रहे हैं ट्रोजन हॉर्स की बात है, कई लोग कह रहे हैं कि विपक्षी पार्टियों को कमजोर करके बीजेपी को फायदा मिल रहा है, और कई लोग कह रहे हैं कि ऐसा ही होना था। कांग्रेस के विकल्प के तौर पर एक आखिरी लड़ाई आम आदमी पार्टी और ममता बनर्जी की टीएमसी के बीच ही होनी है। और Prashant Kishor को लगता है कि उनका भविष्य टीएमसी में ज़्यादा सुरक्षित है, ज़्यादा मजबूत है। Prashant Kishor एंड कंपनी को लगता है कि ममता बनर्जी बंगाल में भाजपा को हराने के बाद पूरे देश में एक ऐसी इमेज गढ़ सकती हैं कि बीजेपी को अगर कोई चुनौती दे सकता है बीजेपी की भाषा में तो ममता है, और इसलिए उन्हें आगे किया जा रहा है। फौरी तौर पर रणनीति ये है कि जहां पर कांग्रेस है वहां कांग्रेस को चुनौती दी जाए, चुनाव में भाजपा का विकल्प बनने की तैयारी की जाए और अंततः सत्ता पर दावेदारी की जाए।